दोस्तों government एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल preparationadda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल preparationadda में। और चलिए स्टार्ट करते हैं केमिस्ट्री Lucent का चैप्टर नंबर 12 अधातु है। nonmetals के बारे में पढ़ने वाले हैं। नॉन मेटल के अंदर क्या होता है दोस्तों, हम जैसे कि इससे पहले चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं मेटल्स, अब करने वाले हैं नॉन मेटल के बारे में। नॉन मेटल क्या होता है दोस्तों, जो मेटेलिक प्रॉपर्टी शो नहीं करते हैं या फिर यूं कहें जिसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते वो नॉन मेटल कहलाती हैं। अब उन्हीं के बारे में पूरी तरह से एक्सप्लेन करके देखने वाले हैं कि क्या है nonmetals. तो मैं आपको बता दूं, पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग हमारे पास जो पी ब्लॉक होता है दोस्तों, पी ब्लॉक के अंदर ही नॉन मेटल पाई जाती हैं। अब नॉन मेटल हमारे पास जो है जनरली 12 है, जो कि हमारे पास मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है उसके अंदर 12 जो है वो नॉन मेटल है, जिसमें से 11 जो है वो गैस है और एक द्रव अवस्था में है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको गैस अवस्था में जो है उनके बारे में पता हो या ना हो, लेकिन ये द्रव अवस्था वाला जो है ये आपको पता होना चाहिए क्या है ये। तो द्रव अवस्था में जो पाई जाती है वो पाई जाती है ब्रोमीन। तो ब्रोमीन पाई जाती है द्रव अवस्था में तथा शेष जो है वो ठोस है, 10 ठोस हैं। अधातु में सामान्यतः ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होती है, जैसे कि इसमें एक अपवाद भी है ग्रेफाइट। धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक पाई जाती है। कुचालक का मतलब वो होता है जो अपने अंदर से ना तो हीट निकलने दे और ना ही अपने अंदर से करंट निकलने दे, तो उसको बोलते हैं कुचालक। लेकिन इसका एक अपवाद है, वो है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट एक अधातु होने के बावजूद भी, एक अधातु मतलब कार्बन का अपर रूप है ग्रेफाइट। कार्बन का क्या है, ये एक अपर रूप है, एलोट्रोप है ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट क्या करता है, अपने अंदर कंडक्टिविटी शो करता है, मतलब इसके अंदर से करंट पास हो जाती है। अब पास क्यों होती है, मैंने पिछली वीडियो में बता रखा है, एक्सप्लेन करके क्यों पास होती है। अब नॉन मेटल के अंदर देखते हैं हाइड्रोजन को सबसे पहले। अब हाइड्रोजन का प्लेस कहाँ है, हाइड्रोजन जो है वो एस ब्लॉक के अंदर है। एस ब्लॉक जो होते हैं उसके अंदर दो हैं, एक तो फर्स्ट ए है और दूसरा है सेकंड ए। तो फर्स्ट ए के टॉप में जो है वो है हाइड्रोजन। मैं इस तरह से दिखा देता हूँ, ये हाइड्रोजन की पोजीशन है। हाइड्रोजन जिसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन होता है और प्रोटॉन जो होते हैं वो भी एक होता है, लेकिन इसके अंदर न्यूट्रॉन नहीं होता। तो एक पहला ऐसा तत्व है अकेला हाइड्रोजन जिसके अंदर कोई भी प्रोटॉन नहीं पाया जाता। और हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक पाए जाते हैं, protium, deuterium एंड tritium. इन तीनों के सिंबल यहाँ लिखे हुए हैं। protium को रिप्रेजेंट करते हैं वन एच वन से और deuterium को करते हैं वन एच टू से, जबकि tritium को रिप्रेजेंट करते हैं वन एच थ्री से। इसमें वन एच टू जो है deuterium, इसको भारी जल भी बोलते हैं, इसका सिंबल डी है और इसको हम भारी जल बोलते हैं, heavy water. ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारी जल का फॉर्मूला पूछ लेता है, कहता है भारी जल का फॉर्मूला क्या है, तो deuterium को ऑक्साइड को ही भारी जल बोलते हैं। ये deuterium का एक ऑक्साइड है और भारी जल की जो खोज हुई थी वो 1932 में हुई थी, यूरे तथा वॉशबर्न ने की थी इसकी खोज।
और इसके एक खास बात यह है कि ये वाटर के जो साधारण वाटर होता है उसके सात हज़ार भागों में से एक भाग निकलता है भारी जल का। तो सात हज़ार भागों में से एक भाग निकलेगा भारी जल का। और भारी जल का जो ये एटॉमिक वेट होता है, वन एच टू होता है भारी जल, तो जो इसका एटॉमिक वेट होता है वो होता है, अब देखो deuterium का ऑक्साइड ये heavy water है, तो deuterium का ऑक्साइड ये heavy water है, ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह, और वन एच टू में जो हाइड्रोजन का होगा वो होगा चार, तो यहाँ से heavy water जो निकल कर आ जाएगा वो निकल कर आ जाएगा बीस। साथ कुछ और भी देख लेते हैं, जैसे कि जो भारी जल होता है, भारी जल वो तीन दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड पर जमना स्टार्ट कर देता है, जबकि हमारे पास साधारण जल जो होता है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमना स्टार्ट करता है। तो दोनों ही जलों में थोड़ा सा फर्क है, क्योंकि एक जो है वो साधारण जल है और एक है deuterium का ऑक्साइड। इसका जब सबसे बड़ा यूज है भारी जल का, वो सबसे बड़ा यूज जो है न्यूट्रॉन मंदक के रूप में है, वो भी न्यूक्लियर भट्टी के अंदर। deuterium तथा tritium के यूज के थ्रू जो है सूरज के अंदर जो होती है रिएक्शंस होती है, वन एच टू और वन एच वन का इस्तेमाल करके ही टू एच ई थ्री वगैरह बन जाते हैं या टू एच ई फोर बनते हैं। अगर दो deuterium ले लूँ, one H two plus one H two, इनकी रिएक्शन से बनता है two H E four helium, जो कि सूरज के अंदर होने वाली रिएक्शन है। इस रिएक्शन को बोलते हैं नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन, जिसमें दो deuterium के एटम जुड़कर एक helium का एटम बनाते हैं और इसमें बहुत ज्यादा ऊर्जा निकलती है। तो deuterium तथा deuterium के यौगिक बनाने में इसका उपयोग होता है भारी जल का, बहुत सारे यौगिक होते हैं। अब अगला टॉपिक आता है मृदु एवं कठोर जल किसको बोलते हैं। मृदु एवं कठोर जल, जल किसको बोलते हैं, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग देता है उसे बोलते हैं मृदु जल, soft water. और जो जल साबुन के साथ कठिनाई से झाग देता है उसको बोलते हैं कठोर जल, मतलब hard water. तो दो तरह के वाटर होते हैं, soft water and hard water. जो आसानी से झाग दे दे वो है soft, और जो आसानी से ना दे झाग वो है hard water. तो hard water जो आसानी से झाग ना दे, तो जल की कठोरता भी दो प्रकार की होती है। जल की कठोरता भी दो प्रकार की होती है। ये hard water soft water जो है जल की कठोरता के हिसाब से बताया जाता है कि जल की कठोरता के हिसाब से कौन सा वाटर हार्ड होगा या फिर कौन सा वाटर soft होगा। अब जल की कठोरता भी दो प्रकार की होती है। अब जल के अंदर कठोरता होती है, hardness होती है वाटर के अंदर। अब वो दो तरह की हो सकती है, एक तो temporary hardness होती है और एक होती है permanent hardness. तो temporary hardness और permanent hardness के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि क्या होती है। अब temporary hardness, अस्थायी कठोरता, तो जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर हो जाती है तो इस प्रकार की कठोरता अस्थायी कठोरता कहलाती है, temporary hardness कहलाती है।
और जल की अस्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट घुले रहने के कारण होती है। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा आपसे कि जल की अस्थायी कठोरता किसकी वजह से होती है, तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट की वजह से या फिर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की वजह से। तो बाइकार्बोनेट की वजह से एच सी ओ थ्री होता है, बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला एच सी ओ थ्री की वजह से जो होती है वो अस्थायी कठोरता होती है। और अस्थायी कठोरता को थोड़ा सा गर्म कर दें अगर वाटर, तो अस्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है पानी को गर्म करने से ही। अस्थायी कठोरता जल में बुझा चूना अथवा दूधिया चूना डालने से भी दूर हो जाती है। अब बुझे चूने का फॉर्मूला क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये है बुझे चूना, या फिर कैल्शियम कार्बोनेट डाल दिया जाए तो अस्थायी कठोरता जल की दूर हो जाती है। स्थायी कठोरता आसानी से दूर नहीं होती। अब देखते हैं स्थायी कठोरता के बारे में। स्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर नहीं होती है तो इस प्रकार की कठोरता को जल की स्थायी कठोरता बोलते हैं, मतलब permanent hardness. और जल की स्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, क्लोरेट और नाइट्रेट आदि लवणों के घुले रहने के कारण होती है। तो ये ध्यान रहे, सल्फेट, क्लोरेट और नाइट्रेट। अगर सल्फेट, क्लोरेट या फिर क्लोराइड, नाइट्रेट घुले हुए होंगे वाटर के अंदर, तो उनकी वजह से जो इस कठोरता बन रही है वाटर के अंदर वो बनेगी स्थायी कठोरता। और स्थायी कठोरता को उबालने से जो है, अगर वाटर को उबाला जाए, जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से स्थायी एवं अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है। तो आप सोडियम कार्बोनेट डालोगे और उसको उबालोगे तब जाके स्थायी कठोरता दूर होगी और अस्थायी कठोरता भी उसकी दूर हो जाएगी। देखो अस्थायी कठोरता तो सिर्फ पानी को गर्म करने से ही दूर हो जाती है, लेकिन उसके अंदर जो स्थायी कठोरता है वो आपको सोडियम कार्बोनेट, इसका फॉर्मूला क्या होता है, N A two C O three डालने से डालकर और पानी को फिर गर्म करना पड़ेगा, तब जाके ये स्थायी कठोरता दूर होगी पानी की। और होती किसकी वजह से है, ये सल्फेट की वजह से होती है, ये क्लोराइड की वजह से होती है, ये नाइट्रेट की वजह से होती है। तो इनकी वजह से जो वाटर के अंदर, अब ये किनके सल्फेट, क्लोराइड या फिर नाइट्रेट होंगे, कैल्शियम और मैग्नीशियम के, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, क्लोराइड और नाइट्रेट होंगे, जो कि पानी के अंदर बहुत आसानी से घुले हुए रहते हैं क्योंकि एक लवण है। क्या है ये, सॉल्ट है। तो ये सॉल्ट हैं, घुले हुए रहते हैं, लवण हैं, तो इनकी वजह से hardness आ जाती है पानी के अंदर। और जल की स्थायी कठोरता दूर करने की मुख्य विधि जो है परम्यूटेड विधि है। परम्यूटेड विधि यूज, अब क्वेश्चन ये पूछा जाएगा परम्यूटेड विधि किस लिए यूज की जाती है, तो परम्यूटेड विधि जो है वाटर की permanent hardness दूर करने के लिए यूज की जाती है।
अब इसको क्या बोलते हैं, परम्यूटेड सोडियम जियोलाइट भी कहते हैं। तो ये भी पूछ सकता है जियोलाइट किस लिए यूज होता है, तो जियोलाइट जो है पानी की परमानेंट hardness दूर करने के लिए यूज होता है। आगे देखते हैं, नॉर्मल कंडीशन में सबसे ज्यादा यही पाया जाता है और बहुत थोड़ी सी अमाउंट पाई जाती है ओ जीरो सेवनटीन की, मतलब एक ज्यादा और एक उससे भी ज्यादा ओ जीरो एटीन। तो आपको याद करने की क्या है, आपको पता है कि ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास होता है वो होता है सोलह, तो सोलह में एक ऐड कर दीजिए सेवनटीन, फिर एक ऐड कर दीजिए एटीन, तो आपके पास तीन समस्थानिक हो गए, तीन आइसोटोप हो गए ऑक्सीजन के, O zero sixteen, O zero seventeen, O zero eighteen. तो सबसे कम मात्रा में पाया जाता है वो पाया जाता है O zero seventeen. Very important question, ये पूछा जाएगा आपसे कि ऐसा कौन सा समस्थानिक है ऑक्सीजन का जो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा अमाउंट में पाया जाता है, और क्वेश्चन ये भी पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा समस्थानिक है ऑक्सीजन का जो सबसे कम अमाउंट में पाया जाता। तो सबसे ज्यादा अमाउंट में तो यही पाया जाता ओ जीरो सिक्सटीन, और सबसे कम अमाउंट में जो पाया जाता है वो है ओ जीरो सेवनटीन, मतलब ये वाला कंपाउंड। तो ये जो है ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक। ozone के बारे में पढ़ लेते हैं। ozone क्या है, ये है ऑक्सीजन का एक अपर रूप है। अपर रूप मतलब एलोट्रोप है ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का फॉर्मूला क्या होता है ओ टू, जबकि ozone का फॉर्मूला क्या होता है ओ थ्री। तो ओ थ्री जो ozone है वो सबसे ज्यादा कहाँ पाई जाती है? अगर मैं अर्थ की सरफेस से, अर्थ की सरफेस ये है और मैं उससे ऊपर जाता जाता जाऊं तो अलग-अलग लेयर्स मिलती हैं। एटमॉस्फेयर में अलग-अलग लेयर हैं, वायुमंडल में अलग-अलग परतें हैं, तो अलग-अलग परतों में अलग-अलग चीजें हैं। तो पहली परत को बोलते हैं ट्रोपोस्फीयर और उससे अगली परत को बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। तो स्ट्रेटोस्फीयर ट्रोपोस्फीयर के बीच में यहाँ पर सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन पाई जाती है, यहाँ पर मिलती है ये ozone लेयर, ट्रोपोस्फीयर से थोड़ा सा ऊपर और स्ट्रेटोस्फीयर के स्टार्टिंग में। लगभग समुद्र तल से जो ऊंचाई है तीस से बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई पर ozone की सांद्रता सबसे ज्यादा मिलती है। और सबसे बड़ा फायदा क्या है ozone का, ozone के होने से, ozone की लेयर होने से, मैं आपको अर्थ का डायग्राम दिखा देता हूँ कि अर्थ अगर ये है तो ozone की लेयर इस तरह से पाई जाती है। तो ozone की लेयर पाए जाने से सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें जो हैं वो आकर परावर्तित हो जाती हैं, आकर जो है इस लेयर से परावर्तित हो जाती हैं, इस पर किसी तरह का कोई भी गलत इफेक्ट नहीं डालती। अगर ये लेयर, अगर ये लेयर अगर ना होती तो ये अल्ट्रावायलेट रेज सीधे पृथ्वी तक पहुंच जाती और पृथ्वी तक पहुंचने से अगर किसी मनुष्य के शरीर पर, शरीर पर अगर ये पड़ती तो उसकी स्किन को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा सकती थी और यहाँ तक कि उसकी स्किन में कैंसर भी हो सकता था पराबैंगनी किरणों की वजह से, अल्ट्रावायलेट रेज की वजह से। ये बहुत ही भयंकर रेज होती हैं और बॉडी को बहुत ज़्यादा परेशान कर देती हैं और सेल्स को ख़राब करके वहाँ पर कैंसर बना देती हैं। तो ये परावैगनी किरणों को रोकती है ozone लेयर, जो कुदरत का बहुत बड़ा करिश्मा है। लेकिन हिंदुस्तान में अंटार्कटिका पर इस परावैगनी किरण किरण के को रोकने के लिए कोई जगह नहीं है, क्योंकि पृथ्वी की इस ozone लेयर में छेद हो चुका है यहाँ पर। तो बहुत बड़ा छेद होता चला जा रहा है। उसका कारण यह है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो हम रेफ्रिजरेशन में यूज़ करते हैं, फ्रिज के अंदर यूज़ करते हैं, वो इसका लगातार क्षति पहुंचाती जा रही है और इसको लगातार ब्रेक करती जा रही है ozone लेयर को सीएफसी और बहुत खतरनाक खतरनाक गैसेस हैं जो इसको तोड़ती चली जा रही हैं। तो ये है ozone लेयर, जो कि एक ऑक्सीजन का एक अपर रूप है। अब आता है सल्फ़र के बारे में। सल्फ़र के बारे में ज़्यादा कुछ खास नहीं है। सल्फ़र, सबसे पहली बात, सल्फ़र जो है ये ऑक्सीजन फैमिली के अंदर पाया जाता है और सल्फ़र एक अधात्विक पदार्थ है और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल जो है अट्ठानवे परसेंट शुद्ध होता है और नॉर्मल तो इसकी कोई खास नहीं है। सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग देख लेते हैं तो सल्फ्यूरिक अम्ल का सबसे ज़्यादा उपयोग जो होता है बैटरियों के अंदर होता है। जो लेड बैटरी होती है वहां पर सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है और पेट्रोलियम के शोधन में भी इसका उपयोग होता है। और सल्फ्यूरिक अम्ल का सबसे बड़ा जो उपयोग होता है वो उर्वरक में होता है, जो फर्टिलाइजर्स वगैरह होते हैं वहां पे सल्फर का बहुत बड़ा योगदान है। इसी तरह से नाइट्रोजन, तो नाइट्रोजन भी बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है फर्टिलाइजर्स के अंदर। और आयतन की दृष्टि से सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है 78% जो गैस है हमारी वायुमंडल में वो नाइट्रोजन है 78%, और जो ऑक्सीजन का प्रतिशत है वो लगभग 21% ऑक्सीजन पाई जाती है। और नाइट्रोजन के भी अलग अलग उपयोग हैं। नाइट्रोजन जो है अमोनिया के निर्माण में नाइट्रोजन का ही इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एक आंसू गैस है। आगे देखते हैं, अमोनिया का उपयोग बर्फ बनाने में भी किया जाता है और अमोनिया का उपयोग जो है वो रेफ्रिजरेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है। जो रेफ्रिजरेटर होते हैं, फ्रीज वगैरह होती है, उसके अंदर भी अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। विस्फोटक बनाने में, टीएनटी वगैरह बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। और अमोनियम लवण, जिसका फॉर्मूला है एन एच फोर सी एल, तो अमोनियम लवण बनाने में भी, अमोनियम साल्ट बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। और रेशम के जो कृत्रिम रेशम होती है, आर्टिफिशियल रेशम जो होती है, उसके बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है अमोनिया का। आगे चलते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोट है। दल दल दलहनी पौधों की जड़ों में, ऐसे पौधे जो दाल पैदा करते हैं उनकी जड़ों में जो है राइजोबियम नामक जीवाणु पाए जाते हैं, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। आगे देखते हैं, प्रकाश रासायनिक या फिर फोटोकेमिकल स्मोक। फोटोकेमिकल स्मोक क्या होते हैं? ये वाहनों तथा कारखानों से निकलने वाले नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं। अब देखिए, नाइट्रोजन के ऑक्साइड अगर वायुमंडल में उपस्थित होंगे और वो पानी की जब वर्षा होगी, वर्षा के पानी के साथ नीचे आके गिरते हैं, तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड हुए और सल्फर के ऑक्साइड हुए। जब वो नीचे आके गिरते हैं वर्षा के पानी के साथ, तब हम कहते हैं कि अम्लीय वर्षा हो रही है। तो अम्लीय वर्षा कब होती है? जब नाइट्रोजन या फिर सल्फर के जो ऑक्साइड है पानी के साथ मिलकर, एटमॉस्फेयर के वाटर के साथ मिलकर वर्षा के रूप में नीचे गिरते हैं, तब हम बोलते हैं कि अम्लीय वर्षा हो रही है। तो नाइट्रोजन का ऑक्साइड NO2, अब NO2 जो है नाइट्रस ऑक्साइड भी कहलाता है NO2, जिसको हम बोलते हैं लाफिंग गैस। तो लाफिंग गैस क्या है? NO2 है, जिसका उपयोग जो है निश्चेतक के रूप में किया जाता है। अब आगे देखते हैं फास्फोरस के बारे में। तो फास्फोरस भी एक अधात्विक पदार्थ है। फास्फोरस प्राणी तथा वनस्पति पदार्थों का आवश्यक अवयव है। फास्फोरस बॉडी के अंदर भी पाया जाता है। अब डीएनए में इसकी उपस्थिति का, सभी जीव के अंदर डीएनए के अंदर इसकी उपस्थिति थोड़ी बहुत पाई जाती है। अब आगे देखते हैं, जैसे कि आपने दिया सलाई के अंदर देखा होगा, दिया सलाई अगर ये है, इस तरह की दिया सलाई होती है, जो माचिस होती है उसके ऊपर जो लगा रहता है रेड रेड कलर का, वो भी रेड फास्फोरस होता है। और रेड फास्फोरस की एक खास बात है, अगर प्योर रेड फास्फोरस है और उसको अगर बंद कमरे के अंदर रख दिया जाए तो रेड फास्फोरस वायु के अंदर उपस्थित ऑक्सीजन के कारण जलना शुरू कर देता है, एक हल्की हल्की रोशनी के साथ ही जलता है। तो इसके तीन, तीन तरह के फास्फोरस पाए जाते हैं, एक तो लाल फास्फोरस, श्वेत फास्फोरस और एक होता है ब्लैक फास्फोरस। तो लाल फास्फोरस अगर श्वेत फास्फोरस को देखा जाए तो लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील तथा कम तथा अम्ल में विलेय है। तो क्रियाशीलता की बात देखी जाएगी तो लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील है तथा अम्ल विलेय है। आगे देखते हैं halozen के बारे में। जैसे कि आपको पता है पीरियोडिक टेबल के अंदर जो लास्ट का ग्रुप है पी ब्लॉक के अंदर लास्ट का ग्रुप है helium, neon, argon, krypton, xenon से पहले halozen वाला ग्रुप जो है जिसके अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन आते हैं। तो ये ग्रुप जो है पूरा का पूरा ये halozen ग्रुप है और halozen ग्रुप जो है वो सेवेंथ ए में पाया जाता है। इन सभी halozen की जो वैलेंसी होती है वो वन होती है और चार्ज की बात की जाए तो चार्ज इन पर माइनस का वन पाया जाता है क्योंकि इनके अंदर एक इलेक्ट्रॉनों की कमी रहती है। तो ये सभी के सभी halozen कहलाते हैं। और फ्लोरीन का उपयोग अगर देखा जाए तो इसका उपयोग यू एफ सिक्स तथा एस एफ सिक्स बनाने में होता है, जिनको क्रमशः परमाणु ऊर्जा उत्पादन तथा परावैद्युतीय मतलब डाइइलेक्ट्रिक में इस्तेमाल किया जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लोरीन। अब फ्लोरीन की जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी होती है वो क्लोरीन से थोड़ी सी ज़्यादा होती है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, और फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है वो पूरी पीरियोडिक टेबल में, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है वो पूरी पीरियोडिक टेबल में क्लोरीन से थोड़ी सी कम रहती है। क्लोरीन की सबसे ज़्यादा है पूरी पीरियोडिक टेबल में। देखो दो बात आती है, एक आती है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की बात और एक आती है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात। तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जो है पूरी पीरियोडिक टेबल में वो है फ्लोरीन की ज़्यादा, और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो है क्लोरीन की ज़्यादा। तो थोड़ा फर्क यहाँ आ जाता है फ्लोरीन और क्लोरीन के अंदर। तो अगला पॉइंट आता है हाइड्रोजन फ्लोराइड के उपयोग द्वारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक तथा पॉलीटेट्राफ्लुओ एथिलीन मतलब टेफ्लॉन बनाने में किया जाता है। सबसे पहले आपको एक बता दूं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो मैं अभी आपको बता चुका था, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होते हैं ये सीएफसी बोलते हैं इसको, सीएफसी, थोड़ा ठीक से नहीं बन रहा। सीएफसी जो होती है वो रेफ्रिजरेशन में यूज करते हैं, जितने भी रेफ्रिजरेटर होते हैं उसके अंदर सीएफसी यूज करते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के अंदर जो है फ्लोरीन वाला कंपाउंड रहता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के अंदर। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन बनाने में फ्लोरीन का उपयोग किया जाता है तथा टेफ्लॉन बनाने में। टेफ्लॉन क्या होता है, सी, सी टू एफ फोर को बोलते हैं टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन बनाने में भी इसको दिखा दूं, सी टू एफ फोर को बोलते हैं टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अब क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिकों को फ्रियोन बोलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखें। फ्रियोन, फ्रियोन किसको बोलते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक बनाने, यौगिक जो होते हैं उनको फ्रियोन बोलते हैं। इसका उपयोग रेफ्रिजरेंट के अंदर यूज किया जाता है, एरोसोल में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अब नॉन स्टिक क्या होता है इसके बारे में देख लेते हैं। इसकी एप्लीकेशन कहाँ देखने को मिलती है, नॉन स्टिक जो बर्तन होते हैं। अब आपने बर्तन के ऊपर प्लास्टिक का कुछ कवर देखा होगा, बर्तन जो होते हैं उनके ऊपर प्लास्टिक के ऊपर प्लास्टिक का कवर होता है ना, तो वो कवर जो है वो टेफ्लॉन का बना हुआ होता। तो टेफ्लॉन जो है एक तरह का प्लास्टिक है, प्लास्टिक ही होता है। पेनों के ऊपर भी जो चमक होती है टेफ्लॉन की ही होती है, वो टेफ्लॉन वाले प्लास्टिक ही होते हैं। अब आगे आता है इसका उपयोग, क्लोरीन का उपयोग अनेक कार्बनिक यौगिक जैसे पॉलीविनाइल क्लोराइड या फिर क्लोरीनीकृत हाइड्रोकार्बन बनाने में भी किया जाता है। औषधियां बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। शाक ना, नाशी तथा कीटनाशी के उपयोग में भी इसका उपयोग किया जाता है। ब्रोमीन का उपयोग एथिल, एथिलीन ब्रोमाइड के संश्लेषण में होता है, जिसको सीसाकृत पेट्रोल, लेडेड पेट्रोल में मिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त सिल्वर ब्रोमाइड बनाने में भी ब्रोमीन इस्तेमाल किया जाता है और फोटोग्राफी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये ब्रोमीन के ग्रुप के जो एलिमेंट हैं, या इनको एट्थवां ग्रुप कहा गया है, पीरियोडिक टेबल के जो है आठवें ग्रुप में है helium, neon, argon, krypton, xenon, radaon.
जो कि पीरियोडिक टेबल के पी ब्लॉक में सबसे लास्ट में है, राइट हैंड साइड में। तो पी के अंदर छह के छह इलेक्ट्रॉन भर जाते हैं तो वो पी ब्लॉक के जीरो ग्रुप में पहुंच जाते हैं एलिमेंट। तो जितने भी ये एलिमेंट हैं इनके पी में जो है सिक्स सिक्स इलेक्ट्रॉन है, मतलब इनका पूरा का पूरा पी ऑर्बिटल पूरा का पूरा भरा हुआ है। तो ये सब के सब जो है जीरो ग्रुप है, इनको nobel gasses बोलते हैं। nobel gasses इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये किसी अन्य गैसेस के साथ या फिर अन्य पदार्थों के साथ किसी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करते हैं। उसका रीजन ये है क्योंकि इनके पी जो है ऑर्बिटल भर चुके हैं। अगर पी ऑर्बिटल इनके खाली रहते, जैसे कि इनसे पिछली पदार्थों के खाली रहते थे, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, तो ये सारे के सारे पदार्थ रिएक्शन करते थे। लेकिन अगर इनके खाली ही नहीं है, पूरे भर चुके हैं, तो क्या रिएक्शन करेंगे? इसलिए ये रिएक्शन नहीं करते, nobel gasses कहलाते हैं। nobel gasses जो किसी से रिएक्शन ना करे, इसको उत्कृष्ट गैस भी बोलते हैं या फिर इसको बोलते हैं जीरो ग्रुप के एलिमेंट। अक्रिय गैसें भी इनको। अब इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देख लेते हैं। जो आवर्त सारणी का शून्य ग्रुप है, जैसा कि मैं अभी अभी आपको दिखा चुका हूं, उसमें छह तत्व हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radaon. ये सभी के सभी तत्व जो हैं वो रासायनिक रूप से निष्क्रिय हैं। निष्क्रिय क्यों है, इसका रीजन मैं दे चुका। इन तत्वों को इनर्ट गैसेस या फिर nobel gasses, उत्कृष्ट गैसेस भी कहते हैं। radaon को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं, radaon नहीं पाई जाती। argon का उपयोग मुख्यतः उच्च तापीय धातुकर्मिक प्रक्रियाएं धातुओं अथवा मिश्र धातुओं के आर्क वेल्डिंग में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने तथा बिजली के बल्ब भरने में किया जाता है इसका उपयोग। और helium, helium तो आपको पता ही होगा, सूर्य के अंदर होने वाली नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में ये helium बनता है। तो helium सबसे हल्की तथा अज्वलनशील गैस है, बहुत ज्यादा हल्की है और अज्वलनशील गैस है। क्वेश्चन पूछा जाएगा पीरियोडिक टेबल में सबसे हल्की गैस कौन सी है, तो वो है हाइड्रोजन। लेकिन पूछा जाएगा पीरियोडिक टेबल में सबसे हल्की गैस साथ ही निष्क्रिय हल्की गैस कौन सी है, तो वो है helium. इसका जो होता है फॉर्मूला एच ई होता है, इसका एटॉमिक नंबर दो होता है, एटॉमिक मास नंबर चार होता है। अब इसका उपयोग कहाँ होता है? मौसम संबंधी अध्ययन में इसका उपयोग होता है। ठंडी वायु वाली नाभिकीय भट्टी में इसका इसका उपयोग होता है। द्रव helium का उपयोग निम्न ताप पर प्रयोगों में निम्न तापीय अभिकर्मक के रूप में भी किया जाता है। और neon का उपयोग कहाँ होता है? neon विसर्जन लैंपों तथा ट्यूब, ट्यूबों, वायुयानों तथा प्रदीप्ति बल्बों में भरी जाती है। तो इन सभी nobel gasses के मैंने आपको उपयोग बता दिए और सारे के सारे चैप्टर को मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, और अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, ये आपसे निवेदन है। और हमारी इस वीडियो।